Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज का वीडियो rose plant पे है, लेकिन उसके पहले मैं आपको कुछ फ्लावर दिखा रही हूँ अपने गार्डन के। तो यहाँ पे देखिए डहेलिया पे हमारे अच्छी फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। इसके पहले भी एक फ्लावर खिला था जो कि मैंने आपके साथ शेयर किया था, फिर मैंने उसे कट कर दिया क्योंकि बारिश हुई तो बारिश में फ्लावर जल्दी स्पेंड हो गया। वैसे डहेलिया के फ्लावर कुछ दिन तक चल जाते हैं। तो देखिए दूसरा फ्लावर भी काफ़ी सुंदर खिला हुआ है और काफ़ी सारी कलियाँ भी बनी हुई हैं। तो फ्रेंड्स, आज वीडियो है rose plant पे। rose plant के लिए ये October month पे जो काम किया जाता है वो साल भर के लिए होता है। पूरा जो मेन काम होता है rose plant पे वो अक्टूबर नवंबर में ही किया जाता है, मोस्टली अक्टूबर में किया जाता है, यानी कि जब रातें ठंडी होती हैं तब ये काम स्टार्ट किया जाता है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, सनफ्लावर जो कि समर के प्लांट माने जाते हैं, लेकिन मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि देखिए अभी विंटर स्टार्ट हो रहा है और इसकी आप फ्लावरिंग देखिए कितनी ज़बरदस्त हो रही है। तो सनफ्लावर के प्लांट एक तरह से साल भर ही फ्लावरिंग करते रहते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो जो है rose plant पे है, तो हम उसी पे कंसंट्रेट करेंगे क्योंकि ये वीडियो वैसे भी बहुत लंबा होने वाला है, क्योंकि मैं आपको rose plant पे सारी जो भी बातें हैं एकदम पॉइंट टू पॉइंट अच्छे से डिटेल से बताने वाली हूँ। जो बिगनर्स हैं उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा कि किस तरह से rose plant की प्रूनिंग की जाती है और उन्हें किस तरह से साल भर के लिए रेडी किया जाता है। तो फ्रेंड्स, मेरे पास 8-9 प्लांट है, लेकिन यहाँ पे मैं आपको एक ही प्लांट पे करके बताऊंगी क्योंकि अभी उसमें ही मुझे काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो मैंने उसे ले लिया यहाँ पे वर्कशॉप पे अपनी, जहाँ पे मैं मोस्टली Gardening का काम करती हूँ, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा शेड पड़ता है तो धूप थोड़ा लेट आती है, इसलिए मैं यहाँ पे ही बैठ के काम करती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करेंगे कि किस तरह से हमें क्या करना है, कैसे करना है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जो काम करना होता है, हमें 1 या 2 दिन पहले से ही पॉट में थोड़ा पानी कम देना होता है ताकि मिट्टी थोड़ी सूख जाए, या फिर पानी बिल्कुल भी ना दें तो भी चलेगा। आप एक दिन पानी ना दें तो rose plant पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो मिट्टी को थोड़ा हमें ड्राई कर लेना है, क्योंकि ड्राई रहेगा तभी हम इस काम को थोड़ा अच्छे से कर पाएंगे। गीली मिट्टी में थोड़ा सा दिक्कत जाता है करने में। तो दूसरा जो काम हमें करना होता है, देखिए मैंने यहाँ पे मिट्टी को देखिए सुखा लिया है थोड़ा, आप देख सकते हैं किस तरह से ड्राई है पॉट की मिट्टी। तो इसी तरह से हमें करना है। दूसरा जो हमें करना होता है फ्रेंड्स, वो हमें करना होता है, हमें अपने प्लांट को 2 से 5 मिनट देने हैं। हमें थोड़ा बारीकी से उसे देखना है, समझना है कि हमें कहाँ से और किस तरह से काम करना है। सबसे पहले तो हम इन जो ये एक्स्ट्रा प्लांट्स निकल आते हैं हमारे पॉट्स में, तो उन्हें निकाल देना है, और वो तो हम जब इसे रिपोर्ट करेंगे तब भी निकल आएगा। और यहाँ पे तुलसी के प्लांट भी निकल आए हैं मेरे इस प्लांट पे, तो उसे मैं अलग कर लूँगी आराम से जब मैं इसे निकालूँगी, क्योंकि मैं अपने इन प्लांट्स की इस बार रिपोर्टिंग करूँगी। लास्ट ईयर मैंने रिपोर्टिंग नहीं की थी, मैंने इन्हें अच्छे से आधी मिट्टी निकाल के और रूट्स को 2 दिन तक धूप दिखाने के बाद फिर से रेडी किया था। तो वो अगर आप देखना चाहते हैं कि आपको रिपोर्टिंग नहीं करनी है और किस तरह से फर्टिलाइज़ करना है, तो आप मेरा लास्ट ईयर का वीडियो देख सकते हैं। मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक भी दे दूँगी। तो फ्रेंड्स, अच्छे से जज करने के बाद प्लांट को हम सबसे पहले जो करेंगे वो है प्रूनर को डिसइंफेक्ट करेंगे। तो ये काम बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जितना ज़रूरी प्रूनिंग करना है उतना ही ज़रूरी है हमें प्रूनर को डिसइंफेक्ट करना, क्योंकि rose plant पे वैसे ही डायबैक की समस्या बहुत जल्दी लगती है, तो इसलिए हमें ये प्रिकॉशन लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अच्छे से प्रूनर को रेडी कर लें। और देखिए इस बार सारे ही पॉट में देखिए जितने भी यहाँ पे पड़े हैं तुलसी के प्लांट निकल आए हैं काफ़ी सारे। तो इन्हें मैं अलग करना चाहती हूँ, अलग से मैं एक बड़े से पॉट में सारे प्लांट लगा लूँगी। तो हमें करना है अब प्रूनिंग स्टार्ट। तो प्रूनिंग का क्या रहता है, किस बेस पे हम प्रूनिंग करते हैं वो मैं यहाँ पे आपको समझाऊंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, जो पतली और ड्राई ब्रांचेस हैं उन्हें तो हमें हटाना ही है। उसके बाद जो हमारा जो प्लांट रहता है उसकी जो हाइट है, डिपेंड करता है कि आपका प्लांट कितना पुराना है। तो मेरा ये प्लांट तो पुराना है, 3 साल पुराना है, तो मैं इसकी 1/3 तक प्रूनिंग कर दूँगी। अगर आपका प्लांट इस तरह से साल 2 साल पुराना है तो आप उसकी 1/3 हिस्सा, 1/3 हिस्सा प्रूनिंग कर दीजिए, तभी आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। और अगर आपका प्लांट नया है, आप अभी रिसेंटली लाए हैं उसे परचेज़ करके, तो आप उसकी प्रूनिंग उस अकॉर्डिंग करिए, सॉफ्ट प्रूनिंग करिए। तब फिर आप उसकी छोटे प्लांट की हार्ड प्रूनिंग नहीं करेंगे। अगर आप उसकी हार्ड प्रूनिंग कर देंगे तो वो फिर आपको इस साल फ्लावरिंग नहीं दे पाएगा। पहला पॉइंट तो ये है। इसके बाद फ्रेंड्स, हम प्लांट की जितनी पतली ब्रांचेज़ हैं जो इस तरह से क्रॉस कर रही होती हैं एक दूसरे को, उन्हें हमें बिल्कुल हटा देना है। प्रूनिंग जो हम कट करते हैं कोई भी ब्रांच को, तो हमें जो बात ध्यान करनी है वो ये करनी है कि हमें प्लांट पे जो नोड होते हैं, जो उनके शूटिंग नोड्स होते हैं जहाँ से पत्तियाँ निकलती हैं न्यू न्यू, जैसे ये देखिए यहाँ पे एक शूट का ये नोड बना हुआ है। तो हमें जब भी किसी स्टेम को कट करना है तो उसके जस्ट ऊपर हमें कट करना होता है। बहुत ज़्यादा ऊपर भी हम नहीं कट करेंगे क्योंकि उतना हिस्सा भी वो फिर ब्लैक होगा और वहाँ से डाईबैक की समस्या स्टार्ट होगी। तो हमें यहाँ से कट करना है जस्ट ऊपर, और हमें शार्प कट देना है हमेशा प्लांट को। प्रूनर हमारा शार्प होना चाहिए और एक ही झटके में हमें उसे कट करना है। सेकंड थिंग जो है, देखिए नोड इस साइड है और हमने कट लिया है, स्लाइड कट जो लिया हमने वो दूसरे साइड लिया है, क्योंकि प्लांट से एक नेचुरल स्लैब निकलता है जो कि उसे यहाँ पे लॉक कर देता है, जहाँ पे हम कट करते हैं उसे लॉक कर देता है। ये नेचुरल उसका प्रोटेक्शन करता है स्टेम का। तो उसमें से कभी-कभी वो स्लैब निकल के और उस नोड पे भी आ सकता है, तो उससे फिर वो हमारा नोड एरिया ख़राब होगा, इसलिए हमें उसके अपोजिट साइड पे कट करना होता है।
देखिए कुछ इस तरह से, जैसे ये नोड यहाँ से है और मैंने इसका कट अपोजिट साइड से लिया है। दूसरी जो बात मैं आपको बताना चाहती हूँ, जो दूसरा पॉइंट है वो देखिए आप कुछ इस तरह से होती हैं नोट्स, एक अंदर साइड है एक बाहर साइड है। तो हमें जो करना होता है, जहाँ से जब हम प्लांट को कट कर रहे हैं, स्टेम को कट कर रहे हैं, तो देखिए उसकी ग्रोथ वहाँ से स्टार्ट होगी और जो बाहर साइड है उसकी ग्रोथ यहाँ से स्टार्ट होगी। तो हमें कोई ऐसा नोड चूज़ करना है जहाँ हमें कट देना है, कुछ ऐसा कट करना है जिसकी शूट बाहर तरफ से ग्रोथ स्टार्ट हो। अंदर तरफ से करने से कुछ इसी तरह से होता है कि प्लांट अंदर अंदर से ब्रांचेस निकालता है और वो फिर मैसी होने लगता है अंदर, जो कि rose plant को बिल्कुल भी इस तरह से नहीं पसंद है। rose plant को थोड़ा हवादार होना पसंद है, तो इसलिए हम ऐसी ब्रांच को कट करें जो कि बाहर साइड से शूटिंग निकाल रही हो। तो कुछ इन्हीं बातों का ख्याल रखते हुए मैं यहाँ पे rose की प्रूनिंग कर रही हूँ और मैंने यहाँ पे वीडियो की स्पीड को फास्ट नहीं किया है ताकि आप देख पाएँ अच्छे से कि मैं किस तरीके से एक एक ब्रांच को किन किन बातों का ख्याल रखते हुए कट कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, जब भी हम rose plant की या किसी भी प्लांट की प्रूनिंग कर रहे होते हैं तब हमें बिल्कुल दुख होता है कि हम इतनी अच्छी ब्रांचेस उसकी कट कर रहे हैं। लेकिन फ्रेंड्स, प्रूनिंग करना इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि जब हम प्रूनिंग करते हैं किसी प्लांट को तो प्लांट नए नए ब्रांचेस निकालता है और rose plant पे या मोस्टली प्लांट्स पे जब नई ब्रांचेस होती हैं उन्हीं पे ही फ्लावरिंग होती है। तो इसलिए हमें प्रूनिंग करना बहुत ज़रूरी है। उस टाइम पे हमें थोड़ा हार्ड होना पड़ता है, मतलब कि हमें बेदर्दी से बिल्कुल कट करना है। दुख हमें भी होता है लेकिन हमें प्लांट की अच्छी हेल्थ के लिए उसे कट करना होता है। उसके साथ साथ आप देखिए वीडियो में देख सकते होंगे आप कि मैं जहाँ जहाँ पे उनके डाई शूट थे, जो कि जिसे हम ब्लाइंड शूट कहते हैं, उन्हें भी हाथ से क्लीन करते जा रही हूँ ताकि वहाँ से दोबारा से शूटिंग स्टार्ट हो। ब्लाइंड शूट क्या होती है इस पर भी मैंने एक वीडियो डाला हुआ है, अगर आप जानना चाहते हैं, नहीं पता आपको, तो आप वो वीडियो भी मेरा विज़िट कर सकते हैं। मेरे चैनल पे एक rose plant से रिलेटेड प्लेलिस्ट है, वहाँ पे सारे rose plant के वीडियो डले हुए हैं, आप वहाँ पे विज़िट करके वो वीडियो देख सकते हैं। तो देखिए अब मैंने प्रूनिंग के बाद इसे निकाल लिया है पॉट से और इसकी रूट्स कुछ इस तरह से है। अब मैं इन्हें आराम से खोल लूँगी। देखिए खोलने के बाद ये कुछ इस तरीके से है और इसीलिए मैंने भी डिसाइड किया था कि मुझे इसकी रिपोर्टिंग करनी है क्योंकि मेरा ये प्लांट जो है 2 साल से रिपोर्ट नहीं किया हुआ है, तो इसकी रूट्स जो है पुरानी हो गई हैं। तो मुझे इन्हें अच्छे से एक नई मिट्टी में डालना था ताकि मेरा प्लांट आगे भी इसी तरह से चलता रहे। तो अब मैं इसका जो रूट्स है उसकी रूट ट्रीटमेंट किस तरह से करूँगी वो मैं आपको अभी दिखा रही हूँ। तो देखिए उसके लिए हम यहाँ पे एक लिक्विड सोल्यूशन बनाएंगे जिसमें मैंने पहले ले लिया है पानी, और इस सिंपल पानी है ये, किसी पॉट में आप पानी ले लीजिए और उसमें मैं कुछ चीज़ें डालूँगी। तो यहाँ पे मैं जो है सबसे पहले डाल रही हूँ यहाँ पे हल्दी का पाउडर, टर्मरिक पाउडर, और इसके साथ साथ मैं इसमें डालूँगी कुछ और भी चीज़ें। तो थोड़ा सा मैं यहाँ पे साफ़ फंजीसाइड डाल रही हूँ ताकि हमारी रूट्स पे किसी तरह का फंगस ना लगे। और हल्दी भी वो ही काम करती है, लेकिन वो नेचुरल है, ऑर्गेनिक है, तो हल्दी डालना भी मैं ज़रूरी समझती हूँ। इसके साथ फ्रेंड्स जो मैं ये तीसरी चीज़ डाल रही हूँ वो ये है जो हम किचन वेस्ट कंपोस्ट बनाते हैं, तो उस किचन वेस्ट का जो वेस्ट निकलता है, यानी कि जो पानी निकलता है नीचे से, उसका भी बहुत अच्छा फर्टिलाइज़र बनता है। तो इसे मैंने स्टोर करके रखा हुआ है। अगर आप जानना चाहें कि ये कैसे होता है, क्या है, तो मैं अलग से बताऊंगी। तो उसे भी मैंने एक ढक्कन डाल दिया है। ये क्या करेगा, ये हमारी जो डेड रूट्स हैं उनमें जान भरेगा। ये बहुत अच्छा काम करता है। अगर आप जानना चाहें इस बारे में तो आप बताइएगा, मैं ज़रूर बताऊंगी। तो उसके बाद जो है हमें इस प्लांट को थोड़ी देर के लिए इसमें डाल के रखना है। मैं 15-20 मिनट या जितना हो सका, जितनी देर में मुझे मिट्टी तैयार करने में लगेगी, तब तक मैं इस प्लांट को इसी में डाल के रखूँगी, ताकि हमारे जो प्लांट की जो रूट्स हैं वो थोड़ी सी अच्छी हो जाएं और उनमें अगर कोई फंगस लगा हुआ है तो वो निकल जाए, या डेड रूट्स हैं जो वो उन पे ये पानी जब जाएगा तब उनमें जान सी भर जाएगी। उसके साथ जो मैंने कुछ उसमें ड्रॉप्स डाले थे वो था ह्यूमिक एसिड। उसी पानी में मैंने थोड़ा सा ह्यूमिक एसिड डाला था। यहाँ पे हम मिट्टी की बात कर लें फ्रेंड्स, तो ये देखिए ये जो मिट्टी मैंने पॉट से निकाली हुई है तो ये अच्छी है, लेकिन मैं इसे अभी यूज़ नहीं करूँगी। इसे 1-2 दिन धूप दिखाने के लिए रख लूँगी और इसे फिर मैं बाकी के प्लांट्स में यूज़ करूँगी। अभी जो मैं इस प्लांट के लिए मिट्टी ले रही हूँ तो वो मैं नई मिट्टी लूँगी। अगर आप इसी मिट्टी को यूज़ कर रहे हैं उसी टाइम पे, अगर आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं है, तब आप इसी मिट्टी को थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर यूज़ डाल के और उसके बाद थोड़े फर्टिलाइज़र डाल के रेडी कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने जो है दूसरी मिट्टी ली हुई है, वो कुछ गमलों से निकली हुई पहले की मिट्टी है जिसे मैंने धूप में सुखा लिया है और उसके साथ मैंने डाली है कुछ नई मिट्टी। नई मिट्टी मतलब कि जो हम खेतों से लाते हैं उसे ही मैं कह रही हूँ नई मिट्टी। उसमें मैंने डाला है थोड़ा सा, ये देखिए राख, ये लकड़ी के कोयले की मतलब राख बोली जाती है। इसमें कुछ लकड़ी के टुकड़े भी हैं, कोयले भी हैं, जो कि बहुत अच्छा रहता है प्लांट्स पे, किसी तरह का वो फंगस नहीं लगने देते। यहाँ पे कुछ और मैं एक बात आपको बताना चाहती हूँ फ्रेंड्स कि देखिए ये है कंडे। अगर आप इन कंडों का इस्तेमाल करते हैं किसी भी प्लांट की रिपोर्टिंग में या सॉइल मिक्स में तो बिल्कुल मत करिए। ये जो है ये पूरी तरह से डिकम्पोज़ नहीं होते हैं और जब हम इसे मिट्टी में मिला के प्लांट में डाल देते हैं तो ये हमारे प्लांट में नुकसान करते हैं। इन्हें कैसे रेडी करना होता है उस पर मेरा अलग से वीडियो है। यहाँ पे जो मैं यूज़ कर रही हूँ ये है किचन वेस्ट कंपोस्ट, क्योंकि हमारे यहाँ पे वर्मी कंपोस्ट नहीं मिलता है, हमेशा मैं आपको बताती हूँ अपने वीडियोस में, तो उसके जगह पे मैं यहाँ पे किचन वेस्ट कंपोस्ट यूज़ करती हूँ। तो इसे मैंने अभी तक छाना भी नहीं है, लेकिन ठीक है, मैं उसमें से निकाल के लेके आई हूँ बारीक बारीक जो था। और उसके साथ जो मैं यहाँ पे कुछ fertilizer डाल रही हूँ वो है, देखिए ये है ह्यूमिक एसिड, ये है DAP के कुछ दाने, ये है पोटास। क्योंकि rose plant हैवी फीडर होते हैं तो उसमें हमें ये सब चीज़ें डालना ज़रूरी है। यहाँ पे मैंने कुछ नीम खली भी ली हुई है और उसके साथ लिया है मैंने बोन मील। इसमें बोन मील और नीम खली दोनों मिक्स है। इन सबको मैं यहाँ पे मिक्स कर लूँगी अच्छे से। ये सारी मिट्टी मैं एक ही पॉट के लिए रेडी कर रही हूँ। इसके साथ जो फ्रेंड्स मैं डाल रही हूँ वो है, ये क्या है तो ये ऑर्गेनिक है, ये सॉइल मल्टीपर है। ये सॉइल को एक तरह से शक्तिशाली बनाता है, बलवान बनाता है। और जितने हमने इसमें न्यूट्रिएंट्स डाले हुए हैं, जो fertilizer डाले हैं, उसे मिट्टी में से प्लांट को देने में हेल्प करता है। तो इसलिए मैं ये डाल रही हूँ और इसको मैं हाफ़ डालूँगी, इसमें पूरा नहीं डालूँगी। और मैं ओपन करके दिखाती हूँ आपको कि ये देखिए कुछ इस तरह से लगता है। और ये ऑर्गेनिक है फ्रेंड्स, ये कोई केमिकल नहीं है, तो ये बहुत अच्छा रिज़ल्ट देता है, इसलिए मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने थोड़ा साफ़ फंजीसाइड, थोड़ी हल्दी ली है। यहाँ पे हल्दी थोड़ी ज़्यादा हो गई मुझसे, और कोई बात नहीं, कोई नुकसान नहीं करेगी ये। और मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो मैं जल्दी से इसे मिक्स कर लेती हूँ और इसके बाद पॉट में भर लेती हूँ। देखिए पॉट में भरने के बाद इसमें अब मैं ये जो प्लांट मैंने पानी में डाल के रखा था उसे निकाल के और वहाँ पे रिपोर्ट कर दूँगी इसे। ये देखिए, लेकिन इसे मैं पैक करने से पहले इसे भी मैं थोड़ा सा अच्छे से हल्दी पाउडर लगा दूँगी। तो फ्रेंड्स ये सब काम करने बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। रूट्स देखिए, ये आप देख सकते हैं कि जो मेरा प्लांट है उसका ये जो नीचे का है वो काफ़ी ओल्ड लग ही रहा है। ये 2-3 साल पुराना, 3 साल पुराना था प्लांट मेरा ये। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से इस तरह से पैक कर दिया और मेरा जो प्लांट है काफ़ी <laughs> खाली खाली सा लग रहा है।
लेकिन होप कि ये जल्दी ही भर जाएगा। और जहाँ पे हमने इन्हें कट दिया हुआ है, जहाँ जहाँ से हमने इन्हें कट किया हुआ है, इसका मैं कुछ अलग से ट्रीटमेंट करूँगी। तो प्लीज़ पेशेंस रखिए और वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए, वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगा। तो देखिए, जो भी नोड है, हम पहले उन नोड्स को, अगर आपके पास हाइड्रोजन पेरोक्साइड है फ्रेंड्स, तो आप उसे कॉटन में डिप करके पहले लगा लीजिए। मेरे पास अभी नहीं था तो मैंने नहीं लगाया है, मैंने बस इन्हें ऐसे ही साफ़ कर लिया है। उसके बाद आप इन पे इन्हें लॉक कर दीजिए। लॉक करने के लिए हम यहाँ पे नेल पेंट का यूज़ कर रहे हैं। ये इसलिए किया जाता है ताकि जब भी हम प्लांट पे पानी डालते हैं या सडनली मान लो बारिश हो जाती है, तो यहाँ से पानी जो है इन कट्स पे पड़ेगा, तो यहाँ से इन पे फंगस लगने का या डायबैक होने का ख़तरा रहता है, या कुछ पेस्ट वगैरह भी आके इन्हें ख़राब कर सकते हैं, इसलिए हमें इन्हें सील किया जाता है। ये कुछ इसी तरह से जैसे हमें कभी घाव लग जाता है, हमारी बॉडी पे घाव लग जाता है, तो हम उसे पैक करते हैं, ट्रीटमेंट करते हैं, तो ये कुछ उसी तरीके से काम करेगा। यहाँ पे नेल पेंट के अलावा अगर आप चाहें तो इसे फेविकोल से भी लॉक कर सकते हैं। जब हम इस पर डायरेक्ट फंजीसाइड लगा लेते हैं तो वो क्या होता है, पानी से धुल जाता है, इसलिए हमें नेल पेंट या फेविकोल से इसे लॉक करना होता है ताकि ये अच्छे से सील हो जाए। इसके बाद जो है एक इम्पोर्टेंट थिंग जो मैं ज़रूर करती हूँ वो है ये देखिए, ये चूना है, ये बुझा हुआ चूना है फ्रेंड्स, जो कि खाने में यूज़ किया जाता है, जो पान की शॉप पे मिलता है। तो उसमें मैंने थोड़ा सा फंजीसाइड मिलाया हुआ है और उसे पानी के साथ घोल के एक पेस्ट जैसा बना लिया है। तो अब मैं इसे क्या करूँगी, अब मैं इसे पूरे प्लांट पे लगा दूँगी। ये जो है हमारे जो प्लांट्स की जो ये ब्रांचेज़ हैं, इन्हें प्रोटेक्ट करेगा और जो डायबैक है, डायबैक की समस्या जो rose plant पे काफ़ी हद तक हो जाती है, उसे नहीं होने देगा। ये अच्छे से इन्हें प्रोटेक्ट करेगा। चूना इसलिए मिलाया है मैंने क्योंकि चूना टिकेगा, सूख जाएगा, इसे पकड़ लेगा। अगर हम सिर्फ फंजीसाइड लगाते हैं तो वो धुल जाता है। तो चूना जो है, चूने के साथ अगर हम इसे मिला के लगाते हैं तो ये बना रहता है, इस पर चिपक जाएगा अच्छे से, इसे इस पर टिका रहेगा। साथ ही चूना जो होता है हमारे प्लांट्स को नुकसान नहीं करता है, क्योंकि इसमें कैल्शियम भी होता है, तो ये पौधों को हेल्प, मतलब पौधों के लिए ज़रूरी भी होता है। इसे कई तरह से जो खेत वाले होते हैं जो वो यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स, उसके बाद जो है ये मैं ऊपर से जो डाल रही हूँ ये है लीफ कंपोस्ट। मेरे पास वर्मी कंपोस्ट नहीं है, इसलिए मैं लीफ कंपोस्ट थोड़ा सा ऊपर से स्प्रिंकल कर रही हूँ। ये नमी को बनाए रखने के लिए एक तरह से मल्च का काम करेगा। अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट है तब आप उसकी पूरी एक लेयर ऊपर से डाल दीजिए। और साथ में हमें डालना है एप्सम सॉल्ट। अभी मेरे पास एप्सम सॉल्ट पास में नहीं था तो मैंने नहीं डाला, मैं बाद में इसमें डाल दूँगी और इसलिए मैं आपको वीडियो में नहीं दिखा पाई क्योंकि अभी वो नीचे रखा था और मैं फिर जाना नहीं चाह रही थी नीचे, इसलिए मैंने अभी नहीं दिखाया आपको। अब इस प्लांट को मैं अच्छे से वाटरिंग करके और रख दूँगी। बहुत ज़्यादा शेड में रखने की ज़रूरत नहीं है हमें, मैं नॉर्मली इसे रख दूँगी। और इसी तरह से बाकी के प्लांट्स की भी मैं प्रूनिंग कर लूँगी। होप के फ्रेंड्स ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा। ये वीडियो बनाने में मुझे बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है, तो friends please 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 video अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप चाहें तो मेरे इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ जो कि Gardening में इंटरेस्टेड हो। तो okay friends, bye, happy gardening.